जलदाय विभाग द्वारा शहर में सरकारी व गैर सरकारी जलदाय विभाग के कनेक्शन पर लगभग 271 करोड़ रुपए बकाया होने के कारण सरकार के निर्देशानुसार अधिक से अधिक वसूलने के लिए प्लानिंग तैयार की है, जिसके अनुसार बकाया पानी का बिल 31 मई तक एक मुश्त जमा कराने पर उपभोक्ता को ब्याज एवं पेनल्टी में 100% छूट दी जाएगी। जलदाय विभाग अधिकारियों ने बताया कि आज भी शहर में नगर विकास न्यास और नगर निगम सहित अन्य सरकारी कार्यालय व आम जनता ने कई वर्षों से पानी का बिल जमा नहीं करवाया है। ऐसे में उपभोक्ताओं द्वारा एक मुश्त जमा कराने पर ब्याज में पेनल्टी में 100% छूट मिलेगी। ऐसे में उपभोक्ताओं को इस योजना के तहत निश्चित तौर पर आर्थिक रूप से संबल मिल रहा है। और जलदाय विभाग अधिकारियों का कहना है कि एमनेस्टी स्कीम का लाभ लेने पर उपभोक्ताओं को ब्याज एवं पेनल्टी में 100% की छूट प्रदान की जा रही है।
सर, अभी बकाया वसूली के लिए सरकार की तरफ से एमनेस्टी योजना चालू है, उसकी लास्ट डेट 31 मई है। इसमें क्या है सर कि जो 31 मार्च 2023 तक का जो भी बकाया है उस पर लगने वाला ब्याज और पेनल्टी पूरी तरह से माफ़ है। तो जो भी उपभोक्ता जिनके बकाया हैं वो संबंधित सहायक अभियंता कार्यालय में जाके बकाया जमा करवा सकते हैं 31 मई 2024 से पहले। उसके बाद ये छूट खत्म हो जाएगी, फिर उपभोक्ताओं को पूरा पैसा जमा कराना पड़ेगा।
विभाग का कितना बकाया चल रहा हो सर अभी?
सर, वो सब डिवीज़न वाइज अलग अलग डाटा हैं, वो एग्जैक्ट देख के बताना पड़ेगा सर।